तो जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों को पता होगा कि कैबिनेट की बैठक हुई थी और हमने कैबिनेट की जो बैठक हुई थी उसका जो लेटर था वो हमने आपको टेलीग्राम पर शेयर भी किया था। तो जो कैबिनेट के बैठक में कुल कितने एजेंटों पर मुहर लगी और आपको इससे क्या लाभ मिलने वाला है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं YouTube channel AK online point. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि बारहवीं के छात्र को पच्चीस हज़ार और स्नातक को पचास हज़ार रुपये मिलेंगे। संविदा कर्मियों के लिए बड़ी खबर है, योजना विभाग में नई भर्ती की सृजन की गई है और किन पदों पर सृजन किया गया है। एंड सिपाही भर्ती परीक्षा से जुड़े एक बड़ी खबर है, बड़ी अपडेट है, तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। एंड आप जैसे कि देख पा रहे हो आज के प्रभात खबर में या हर एक न्यूज़पेपर में आपको देखने को मिल जाएगा। साथ में मैं आपको ऑफिशियल लेटर भी दिखाऊंगा जो बैठक के दौरान लेटर जारी किया गया था। तो कैबिनेट के फैसले निश्चय पार्ट टू के एक और वादे पर मुहर, इंटर पास छात्राओं को पच्चीस हज़ार और स्नातक पास छात्रों को पचास हज़ार रुपये, ठीक है। अठारह एजेंटों पर दी सहमति और इस वर्ष इंटर और स्नातक की परीक्षा देने वाली छात्राओं को भी मिलेगा इसका लाभ। तो इस बार जो परीक्षा देंगे उनको भी लाभ मिलेगा, ये बहुत बड़ी चीज़ है। पहले छात्राओं को इंटर पास करने पर दस हज़ार और स्नातक पास करने पर पंद्रह हज़ार रुपये मिलते थे। अब आगे बात करते हैं कि अब सौ अंकों की होगी सिपाही भर्ती की लिखित परीक्षा। तो आप देख पा रहे हो सिपाही भर्ती के लिए जो बड़ी अपडेट है यहाँ पर यही अपडेट है कि उनकी जो अब लिखित परीक्षा होगी वो सौ अंकों की कर दी गई है। कैबिनेट के बिहार में बिहार पुलिस में सिपाही के पद सीधी भर्ती प्रक्रिया के लिए लिखित परीक्षा के लिए पाठ्यक्रम में संशोधन को मंजूरी दी है। अब सिपाही भर्ती परीक्षा सौ अंकों की होगी और दो घंटे में परीक्षा ली जाएगी और इसके पाठ्यक्रम में हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, अर्थशास्त्र शामिल होंगे। विज्ञान में भौतिक, रसायन विज्ञान, प्राणी विज्ञान और वनस्पति विज्ञान प्रश्न शामिल होंगे। साथ ही समसामयिकी विषय भी शामिल होंगे। परीक्षा के प्रश्नों का स्तर मैट्रिक समकक्ष होगा, ठीक है। अब यहाँ पर संविदा कर्मियों के लिए बात कर लेते हैं। तो संविदा कर्मियों पर कार्यरत रिटायर्ड कर्मियों को ईपीएफ और ईएसआई का लाभ नहीं। अब यहाँ पर देख पा रहे हो कि जो कैबिनेट ने संविदा पर रखे गए रिटायर्ड सरकारी कर्मियों की सेवा के संबंध में अशोक चौधरी कमेटी के अनुशंसाओं भाग दो को स्वीकार किया। इसके अनुसार संविदा पर रखे गए रिटायर्ड कर्मियों को ईपीएफ और एसआई का लाभ नहीं मिलेगा। साथ ही कार्यरत कर्मियों की तरह ऐसे संविदा कर्मी की असामयिक मौत होने पर चार लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। योजना विभाग में 113 पदों का यहाँ पर सृजन किया गया है। देख पा रहे हैं 27 विभाग में आंकड़े के संग्रह व विश्लेषण के लिए बिहार सांख्यिकी सेवा सहायक निदेशक सांख्यिकी और बिहार अवर सांख्यिकी सेवक के सहायक सांख्यिकी पदाधिकारी अराजपत्रित के एक एक पदों के सृजन की मंजूरी दी गई है। वहीं इकतालीस विभागों का बजट तैयार करने और योजनाओं के क्रियान्वयन व मॉनिटरिंग के लिए योजनाओं एवं विकास विभाग से सहायक निदेशक के इकतालीस योजनाओं और सहायक के इकतालीस पदों का सृजन की मंजूरी दी गई है। और यहाँ पे देख पा रहे हो कि तीन हज़ार से कम आबादी वाले पंचायत का होगा विलय। तो ये सारा अपडेट था और कुल टोटल अट्ठारह एजेंटों पे लगी है मोहर। तो वो आप लोग सारे एजेंटों के बारे में आप हमारे टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाएंगे एंड यहाँ पर देखेंगे कैबिनेट मीटिंग का ये लेटर जारी किया गया है। इस लेटर में आप सारे एजेंटों के बारे में अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, फेसबुक पेज को भी लाइक करें। जानकारी कैसी लगी वीडियो को लाइक करके बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।